तो हore नमस्कार दोस्तों इन गरियों के टाइम पी रहे होगे को हो और ऑक्ता है यह आप मैं इन काफी ज्याने दा सो की ना युख हो गये ओर भी यह ही इनवी ज्याओ टीस चीज तो इसी चीज के साथ मैं आज वीडियो बना जाए तो दोस्तो बात कर लेते हैं आज की वीडियो में हम इस कोल्डिंग के साथ में करने क्या वाले हैं इसे तो दोस्तों इस एक्सप्रीमेंट को करने के लिए कि छहीं होंगी में एक कोल्डरिंग मैंने चोटी लिए और एक चीज मैंने इसमें ध्यान रखी मेरी है मिरह मेरे थो कुल्डरिंग मेरे मून में दूकान अगे के दुछाम मतलब तो से सबुट sodium carbonate और थोड़ी सी सोल्ट यानि नमक और एक ले लिया है मैंने यहापे प्लेट और स्पून दोस्तों करते हैं अपने जल्दी फटाफट इन सब को एक दूसरे में मिक्स चलिए करते हैं इनको फटाफट से मिक्स अपना करता हूं इनको साइड में और यार सबसे पहले जो है मैं अपनी जो कोल्डिंग है वो करूंगा अपनी इस प्लेट में तो यार करीबन इतनी कोल्डिंग काफी रहेगी फालतू मैं यार हमें ज्यादा इसको एस्ट नहीं करते हैं वैसे भी यार मेरे को काफी पसंद है बाद में मैं इसको पीलूंगा तो यार अब जो रखाएं डाल रहा हूं और अब डालूंगा इतना ही कि नमत आज़े इतना डेखिए काफी रहे अब जो आपने से हमें थोड़ी देर ऐसे मिक्स करना आ है आधैसे टू यार अगर आप इस थोड़ी देर मिक्स करोगे अच्छे तो यार इसका जो हलकलका आप देख सकते हो color white होने लग जाएगा और यार यह नहीं है यह पानी नहीं है जो यार इसमें यह मिल जाएगा अच्छे से नमक इसमें जो है यार यह ऐसे ही रहेगा तो चलिए आप देखते हैं इसमें आग लगाके अब यार सबसे जादा मज़ा आने वा जावर से ट्राए ताकि आपका भी टाइम जो है रेष्णा हो यह मैंने जलाई तिल्ली और दो तो आप देख सकते हो यार हमारी जो फोल्डिंग की भाई उसमें आग पकड़ ली है यह भाई बिल्कुल इस वील एक्सपरिमेंट है आप देख सकते हो यार इसमें जो है कैसी लगी और यार मेरी आप से रिक्वेस्ट है आप ऐसा खुछ भी अपने घर पर ट्राए बिल्कुल मत करना तो यह एक्सपरिमेंट भी रहा हमारा दन ओहो गाईस देख सकते हो तो आप यार कितनी इसमें तेज आग लगने लगी है अब देखे यार धिहान से देखिए आप जड़ा तो जो चीज यार हम जिस चीज को अभी तक पीते आ रहे थे यार उसमें भी इतनी कह भी खतरनाक आग लग जाएगी मैंने कभी सोचा भी नहीं था तो आपको नेक्स कभी सोचा था आप नीचे मुझे कमिंट में जरूल पता देना तो भाईयो आप देख सकत पसंद तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर और प्लीस यार चैनल को भी कर लीजिए सस्काइब और उसके बगल में दीए बैल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे चैनल पर जब भी कोई न्यू वीडियो प्लोड हो सबसे पहले आप तक पहुंच पाए और